मैं है ना नेटफ्लिक्स पे इंसेप्शन पिक्चर देख रहा था, फिर सोचा आज का क्लास भी है तो क्लास कंप्लीट करने के बाद ये देखूंगा। अब आपको यहाँ पे क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट ये आया होगा कि आप ये हमें क्यों बता रहे हैं। सही बात है, मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है cache key and origin request, इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर मैं यही एग्जाम्पल यूज करने वाला हूँ और आपको इतनी इजी वे से इस प्रोसेस को समझाऊंगा कि आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मैं aws कंसोल में जाऊंगा और यहाँ से मैं CloudFront में जाऊंगा। यहाँ पे जब हम डिस्ट्रीब्यूशन बनाते हैं तब ऑप्शन मिलता है Default Cache Behavior, और जहां पे आप नीचे जाओगे तो ये देखिए ये ऑप्शन है cache key and origin request. इस पर्टिकुलर प्रोसेस को समझना है हमें नेटफ्लिक्स के एग्जाम्पल से, और ये जब आप समझोगे तब पता चलेगा कि ये कितना इंपॉर्टेंट है सीखना, क्योंकि I don't know लोग इस पर्टिकुलर पॉइंट्स को इग्नोर क्यों करते हैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। देखिए मैं यहाँ पे दो सिनेरियो में आपको समझाऊंगा। सिनेरियो वन है कैश हिट, सिनेरियो टू है कैश मिस। अब ये कैश हिट और कैश मिस क्या है वो आप समझ जाओगे, और साथ साथ आपको यहाँ पे जो दो ऑप्शन है cache policy and origin request policy, ये दोनों भी समझ में आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं कैश हिट से। जब हम कैश हिट की बात करेंगे ना तब कैश पॉलिसी ही काम में लगती है। जब हम कैश मिस की बात करेंगे ना तब ये दोनों का यूज हमें समझ में आ जाएगा। ओके, तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं कैश हिट से। यूजर रिक्वेस्ट, जैसे कि अभी मैंने क्या किया, मैं नेटफ्लिक्स में गया और मैंने मुझे मूवी देखना था तो मैंने बोला कि भाई मुझे इंसेप्शन देखना है। अब मैंने अपनी प्रीफर लैंग्वेज हिंदी चूज की क्योंकि मुझे हिंदी में देखना था। तो यही सिनेरियो है। Step, a user in India requested to watch Inception in Hindi at four K resolution.
Action, the request is initiated from the user's device to the Netflix. तो मेरे ये कंप्यूटर में से रिक्वेस्ट नेटफ्लिक्स को गया होगा। अब देखो यहाँ पे मेरे पास ये पूरा पिक्चरियल रिप्रेजेंटेशन भी है। ओके, तो देखो इंसेप्शन है ना, ये बहुत ही पॉपुलर मूवी है। तो नेटफ्लिक्स का जो ओरिजिन होगा, जहाँ पे ये मूवी एक्चुअली है, वहाँ पे वो फुल एचडी में होगा और इंग्लिश में होगा, फुल एचडी में होगा, हिंदी में होगा, फोर के में होगा, इंग्लिश में होगा, फोर के में हिंदी में होगा। तो ओरिजिन के पास सब कुछ होगा। ये, ये मेन सोर्स है जहाँ से नेटफ्लिक्स का मूवी आएगा। वही मूवी कैश होगा एज लोकेशन पे। तो यहाँ पे दो एज लोकेशन है, एक लोकेशन पे कैश हो चुका है वन जीरो एट पी यानी फुल एच डी इंग्लिश और दूसरे पे अल्ट्रा एच डी हिंदी, तो ये कैश हो चुका है, राइट। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ से अपने कंप्यूटर में से रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई मुझे इंसेप्शन देखना है, फोर के में देखना है और हिंदी लैंग्वेज में देखना है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम तो सिर्फ नेटफ्लिक्स पे जाके चूज करते हैं ना कि भाई इंसेप्शन देखना है, फिर हम लैंग्वेज में जाएँगे, फिर हिंदी सिलेक्ट करेंगे, तो हमारे सामने वो मूवी हिंदी में आ जाता है। पर एक्चुअल में प्रोसेस कैसे होता है वो हमें समझना पड़ेगा। Now request routed to the nearest edge location. Step, the request is routed to the nearest edge location using DNS and latency based routing. तो यहां से हमारे पास जैसे कि दो लोकेशन है, तो इसमें से किसी भी एक लोकेशन पे जा सकता है। Action, this can be edge location 1 और edge location 2 depending on which location offers the best performance based on the proximity and network condition. तो नेटवर्क कंडीशन, स्पीड, लेटेंसी के हिसाब से वो मुझे एक लोकेशन सजेस्ट करेगा। अब यहाँ पे है ना, इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल पे हम जाएंगे तो मैं ये मान के चलता हूं कि मुझे एज लोकेशन 2 को फॉरवर्ड किया गया, यानी मेरी रिक्वेस्ट एज लोकेशन 2 पे फॉरवर्ड किया गया है। Okay, cache and the edge location, now very important part. देखिए यहाँ पे एज लोकेशन 2 है। Okay, for example now cache key usage. अब देखो यहाँ पे एक्चुअली यूज होगा कैश की पॉलिसी का, जो आपको बनाना पड़ेगा। कैसे बनाओगे, आप यहां से भी बना सकते हो या आप पॉलिसीज में जाके यहाँ पे प्री डिफाइंड पॉलिसी है या अपनी पॉलिसी बना सकते हो। क्यों बनाएंगे, यूज के समझिए। CloudFront uses the cache key based on the language, resolution, etc to check if the Hindi 4K version is cached or not. देखो आपकी रिक्वेस्ट जब आपने यहां से सेंड की तब आपने जो चूज किया है कि भाई इंसेप्शन तो मुझे देखना है, वो तो मूवी है, पर उसके साथ वो 4K में होना चाहिए, वो हिंदी में होना चाहिए। कोई ये भी बोलेगा ना कि भाई जो मूवी देखना है वो इंसेप्शन ही है, पर मुझे देखना है एचडी में या हिंदी में देखना है या स्पेनिश में देखना है, वो अपने हिसाब से लैंग्वेज सिलेक्ट करेगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि CloudFront को कैसे पता चलेगा कि आपको कौन सा इंसेप्शन मूवी देखना है। तो यहां से यूजर जो रिक्वेस्ट करेगा वो रिक्वेस्ट के अंदर हमारे पास हेडर होगा या क्वेरी स्ट्रिंग होगा या कुकीज होगा, जिसके थ्रू आपकी जो रिक्वेस्ट जाएगी CloudFront को, वो पता करेगा कि भाई ये यूजर जो है वो इंसेप्शन हिंदी में देखना चाहता है। तो ऐसा कोई हेडर होगा जो आपको यहाँ पे स्पेसिफाई करना पड़ेगा। तो ये पूरा सेटिंग आपको यहाँ से सेट करना पड़ेगा और उसके बाद based on this header CloudFront edge location को पता चलेगा कि भाई इनको हमें इंसेप्शन मूवी तो देना है, पर रिक्वेस्ट है हिंदी में और अल्ट्रा एचडी में देना है। ये कई जगह पे काम आता है, जैसे कि आप टीवी से मूवी देख रहे हो, राइट, तो देखो यहाँ पे इंक्लूड फॉलोइंग हेडर है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये रिक्वेस्ट कहाँ से आया है। आपने तो क्या किया, टीवी में से देखा, ओके, आपने ओपन कर दिया, तो देखो यहाँ पे आईएसओ वर्जन, एंड्रॉयड व्यूअर, ओके, कौन सा स्मार्ट टीवी व्यूअर। तो जैसे ही आप स्मार्ट टीवी में से नेटफ्लिक्स ओपन करके इंसेप्शन खोलोगे तो उसको पता चलेगा कि इन पर्टिकुलर यूजर को हमें स्मार्ट टीवी वर्जन वाला मूवी देना है, और, और वो डिटेल किसको जाएगी, एज लोकेशन को, और एज लोकेशन को पता चलेगा कि भाई हाँ स्मार्ट लोकेशन वाला मूवी हमारे पास है कि, सॉरी स्मार्ट टीवी वाला मूवी हमारे पास है कि नहीं। तो यहाँ पे आप ये डिफाइन कर सकते हो कि बेस्ड ऑन यूजर प्रेफरेंस कौन सी चीजें उनको सर्व करनी है, अगर आपके पास एक ही पर्टिकुलर कंटेंट का मल्टीपल वर्जन्स है तो। जैसे इंसेप्शन मूवी एक है, पर एंड्रॉइड यूजर के लिए अलग होगी, टीवी के लिए अलग होगी, लैंग्वेज अलग होगी, ये सब कुछ एज लोकेशन को कैसे पता चलेगा, यूजिंग कैश पॉलिसी। ओके, तो यहाँ पे कैश पॉलिसी का यूज हो गया। अच्छा, अब आपको ये भी क्वेश्चन होगा कि अगर आपने कैश पॉलिसी नहीं बनाया तो, तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है कि आपने हिंदी मूवी बोला है, आपको इंग्लिश सर्विंग हो रहा है, या आपने अल्ट्रा एचडी बोला है, आपको एचडी मिल रहा है, क्योंकि क्लाउड फ्रंट को यही नहीं पता चलेगा कि भाई इंसेप्शन में कौन सी चीज इनको चाहिए, राइट। तो वहां पे गलती होती है और वो नहीं होती है। इसका मतलब है कि बहुत ही अच्छी तरह से इस पर्टिकुलर पॉलिसी का यूज किया गया है। अब cache hit, the requested version is found in the cache. देखिए हमने यहां पे क्या रिक्वेस्ट किया था, Hindi Inception in Hindi 4K। तो यहां पे क्या हुआ है देखो, यहां पे ये मूवी कैश में है, तो कैश में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहां पे एज लोकेशन को पता चला कि भाई इंसेप्शन चाहिए, 4K अल्ट्रा एचडी में चाहिए और हिंदी में चाहिए। किस तरह से? क्योंकि आपने यहां पे कैश पॉलिसी बनाई थी क्लाउड फ्रंट डिस्ट्रीब्यूशन जब बनाया तब। यहाँ पे आप मैक्सिमम टीटीएल यानी कितने टाइम तक कैश करना है वो भी ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे तीन प्रेफरेंस है कि भाई यूजर का, यूजर को क्या चाहिए, तो हेडर के थ्रू पर्टिकुलर क्वेरी स्ट्रिंग करके या कुकीज करके आप डाल सकते हो। अलोंग विद दिस वो कंप्रेशन भी सपोर्ट करता है जिसे फास्टर डिलीवरी हो जाता है। ओके, तो स्पेसिफिकली हम अगर बात करें कि कैश की यूजेज का काम क्या है, तो क्लाउड फ्रंट लोकेशन को पता चलेगा कि आपको कौन सा वर्जन देना है, यानी कि यूजर को हमें क्या डिलीवर करना है। अब यहाँ पे अच्छा था, हमारा नसीब था कि ये ultra H D Hindi movie Inception यहाँ पे एज लोकेशन पे था, तो फिर वो हमें डिलीवर हो जाएगा। Action, the content is immediately delivered from the cache to the user. यहाँ पे क्या होगा, ओरिजिन के पास जाएगा ही नहीं। Okay, now content delivery, the user experience the fast and smooth playback because the content was already cached at the edge location. और शायद मेरे भी एज लोकेशन पे कंटेंट कैश था, तो मैं जब मूवी दिख रहा, देख रहा था तब अच्छी तरह से कोई प्रॉब्लम के बिना मैं एंजॉय कर रहा था। अब यहाँ पे एक दूसरा भी चांस हो सकता है जिसको बोलते हैं कैश मिस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है ये समझना, क्योंकि यहाँ पे है ना हम दोनों चीजें समझेंगे। देखो एक है ना, जब आप डिस्ट्रीब्यूशन बनाते हो तो एक ऑप्शन क्या है, कैश पॉलिसी और दूसरा है ओरिजिन रिक्वेस्ट पॉलिसी। अब ओरिजिन रिक्वेस्ट पॉलिसी को समझने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कैश मिस भी समझना पड़ेगा, क्योंकि ये तभी काम आता है जब कैश मिस होता है। और मैं इसी एग्जाम्पल से आपको इतनी अच्छी तरह से समझा दूंगा कि आपको लगेगा ये बहुत ही ईजी है, right. So let's start scenario number two, cash miss. One को मैं कर देता हूं बंद। Sorry sorry to interrupt you, I know that video बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पर अगर आप ये हंड्रेड डेज चैलेंज के सभी वीडियोस पूरे देखना चाहते हो तो हम आपको दो ऑप्शंस दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर वन, हमारी वेबसाइट www.cloudfolkshub पे चाहिए, वहां पे आपको एक hundred days YouTube challenge course मिलेगा, उसको सब्सक्राइब करिए। हमारा प्राइस बहुत ही कम है, जस्ट फोर नाइन्टी नाइन रुपीस। ये जो भी वीडियोस हम यहाँ पे यूट्यूब पे डालते हैं वही फुल वीडियो आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में मिलेगा। टू फोर्टी वीडियोस टोटल मिलेंगे। दूसरा एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो हम आपको यूट्यूब के थ्रू देंगे। Now you can join our YouTube elite membership program as well. ये मेंबर बनने के लिए आप हमारी YouTube channel CloudFolks Hindi पे जाइए, वहां पे एग्जैक्टली सब्सक्राइबर बटन के बाजू में आपको एक ज्वाइन बटन मिलेगा, वहां पे ज्वाइन करिए। आपको मंथली सिर्फ और सिर्फ एटी नाइन रुपीज पे करना है और ये सभी वीडियोस आपको फुल तो वहां पे मिलेंगे ही अप टू टू फोर्टी, और कई सारे कोर्सेज जो हम फ्यूचर में डालने वाले हैं वो सब आपको मिलेंगे सिर्फ eighty nine rupees per month. I hope you will join this. Thank you very much. Goodbye.